प्रिय छात्रों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय छात्रों, जैव विविधता परीक्षा के लिए हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। वीडियो आप पूरा ध्यान से देखें और सुनें, क्योंकि इस वीडियो से आपके होने वाले पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं और हम आपको इस तरह से समझाएंगे कि आपको उत्तर याद भी रहें, याद भी रहें आपको उत्तर। आपका प्रिय छात्रों, जो पहला क्वेश्चन है, ओजोन परत किसे रोकती है? जो समताप मंडल में जो ओजोन परत होती है, यह हानिकारक पराबैंगनी किरणों को रोकती है। पराबैंगनी किरणों को आप यूवी किरणें या अल्ट्रावायलेट किरणों के नाम से भी जानते हैं। अगर ये ओजोन परत इसकी मोटाई कम हो जाए, ओजोन परत को नुकसान पहुंच जाए, तो क्या होगा? कैंसर होने लगेगा। अच्छा, ओजोन परत को हानि कौन सी गैस पहुंचाती है? तो पहुंचाती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्लोरोफ्लोरोकार्बन कौन सी यौगिक है? बता देना, हेलोजन यौगिक है। तो इनसे प्रश्न बन जाते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन का कारण है। माना जलवायु परिवर्तन क्यों हो जाता है? माना कहीं पर ज़्यादा सूखा, कहीं पर गर्मी, क्यों ऐसा होता है? तो ऐसा होता है ग्रीन हाउस गैसों के कारण, प्रदूषण के कारण और ओजोन परत के क्षरण के कारण जलवायु परिवर्तन होता है। आपका अगला क्वेश्चन है, वातावरण में सबसे अधिक पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। फिर आपका क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए सबसे ज़्यादा उत्तरदायी है? तो आपका सही उत्तर है जलवाष्प। फिर आपका आपसे पूछा है कि ग्रीन हाउस गैसें हैं, तो आपका उत्तर है कार्बन डाइऑक्साइड माने सी ओ टू, मीथेन, जलवाष्प। इसके अलावा एक गैस और होती है नाइट्रस ऑक्साइड, वह भी ग्रीन हाउस गैस है। फिर आपसे पूछा है कि नाइट्रिक ऑक्साइड ओजोन के साथ मिलकर के क्या बनाती है? तो यह बनाती है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। आपसे पूछा है कि समताप मंडल में ओजोन के क्षरण का क्या कारण है? तो इसका उत्तर है हेलोजन यौगिक माने क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इस पर अपन ने पहले ही चर्चा की थी। आपका अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी वायु के आवरण से घिरी है जिसे कहते हैं वायुमंडल। अगला प्रश्न है आपका, कार्बन फुटप्रिंट के बारे में कौन सा कथन सही है? तो इसका सही उत्तर है आपका, किसी वस्तु द्वारा उत्सर्जित ग्रीन हाउस गैस की माप कार्बन फुटप्रिंट कहलाती है।
आपका अगला क्वेश्चन है, एक आनुवंशिक रूप से निर्धारित विशेषता जो कि किसी जीव की अपने पर्यावरण के साथ सामना करती है, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं अनुकूलन। सिंपल सा प्रश्न है। अगला आपका जो प्रश्न है, ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? इसका उत्तर है, हमारे वायुमंडल में ऊष्मा फंस जाती है और इससे पृथ्वी के तापमान में वृद्धि हो जाती है, ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, इनमें से क्या जलवायु परिवर्तन का परिणाम है? माना जलवायु परिवर्तन होने से क्या-क्या हो सकता है? तो इसमें जो ऑप्शन है तो देखते हैं, बर्फ की चादरें घट रही हैं, माना बर्फ पिघल रही है, सतही तापमान में वृद्धि हो रही है और अधिक चरम मौसम जैसे सूखा, गर्मी की लहरें और तूफान आ रहे हैं। ये सब हो रहा है जलवायु परिवर्तन होने से। आपका अगला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए आप क्या कर सकते हो? जो हो सके करो, कम से कम वाहन चलाओ, माने जीवाश्म ईंधन के उपयोग में कमी करो, जलवायु परिवर्तन के विज्ञान को समझो और जलवायु परिवर्तन के बारे में जो नेता जो हैं वो जानते हैं, ऐसे नेताओं को चुनाव में जिताओ। अगला जो है आपका क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग से तात्पर्य है कि पृथ्वी के तापमान में बदलाव, जिससे होता क्या है? तो इससे होता है क्या होता है? वायु प्रदूषण होता है, अम्लीय वर्षा होती है, यूट्रोफिकेशन होता है और वैश्विक जलवायु परिवर्तन भी होता है। इसलिए आपका उत्तर क्या है? उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है कि 2015 में पेरिस में आयोजित COP 21 से निकले पेरिस समझौते में क्या सहमति हुई थी? तो सहमति ये हुई थी उस पेरिस समझौते में कि वैश्विक तापमान वृद्धि को एक दशमलव पचास सी तक सीमित करने के लिए प्रयास। अब देखो, पूरी तरह से बंद तो कर नहीं सकते क्योंकि फैक्ट्रियां सब बंद हो जाएंगी। इतना काम कर सकते हो कि कम से कम इन गैसों का उत्सर्जन हो, माने एक दशमलव पचास सी तक सीमित करने के लिए प्रयास करना। आपका अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत के बिना स्थलीय जीवों का क्या होगा? सब मृत हो जाएंगे, माने गायब हो जाएंगे। इसका उत्तर शायद है गायब होना चाहिए हमारे हिसाब से। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा देश सबसे अधिक कार्बन उत्सर्जन करता है? कार्बन, अच्छा चाइना की स्पेलिंग क्या है? C H I N A. तो चाइना माने चीन ऐसा देश है वो सबसे अधिक ग्रीन हाउस गैसें माने कार्बन का उत्सर्जन करता है।
आपका जो आपका अंतिम क्वेश्चन बचा हुआ है, परिवहन क्षेत्र का उत्सर्जन वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का कितना प्रतिशत? इसका सही उत्तर आपका फोर्टीन प्रतिशत। अब हम आपको जो अगला टॉपिक है उससे क्वेश्चन जो आते हैं परीक्षा में उनको बताते हैं। तो प्रश्न है कि सीबीडी पर अभी तक कितने राष्ट्रों ने हस्ताक्षर किए हैं? तो सीबीडी पर एक सौ अड़सठ देशों ने हस्ताक्षर किए हैं। आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय संधि जो संशोधित जीवित जीव, क्या अंतर्राष्ट्रीय संधि जो संशोधित जीवित जीव माने मॉडिफाइड जीव के सुरक्षित उपयोग से संबंधित है? तो इसका उत्तर है कार्टेजेना प्रोटोकॉल। संशोधित जीव के संबंध संबंधित है, मॉडिफाइड जीवों से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय संधि जो संशोधित जीवित जीव से संबंधित है माने मॉडिफाइड जीवों से संबंधित है, इसे कहते हैं कार्टेजेना प्रोटोकॉल। इंपॉर्टेंट परीक्षा में आया है इसलिए हमने आपको बता दिया। अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय संधि जो जैव संसाधनों के उपयोग से प्राप्त लाभों के उचित एवं न्यायपूर्ण लाभ प्रभाजन से संबंधित है। नगोया प्रोटोकॉल माना लाभ के पहुंच से संबंधित है, लाभ के पहुंच से संबंधित है। जब पहुंचे नहीं तो गए नहीं, एक ट्रिक है। तो लाभ के पहुंच से संबंधित है नगोया प्रोटोकॉल, ना पहुंचे ना गए। अब है कि सीबीडी के क्या उद्देश्य हैं? तो सीबीडी के उद्देश्य हैं आपके जैव विविधता का संरक्षण करना चाहिए, संवहनीय उपयोग एवं लाभ प्रभाजन, इस सीबीडी के उद्देश्य हैं। अगला क्वेश्चन है ऐतिहासिक जैव विविधता सम्मेलन जो कि उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो शहर में हुआ था, क्या कहलाता है? सही उत्तर है आपका पृथ्वी सम्मेलन। अब है आपका अगला क्वेश्चन कार्टेजेना प्रोटोकॉल किसको सुरक्षित उपयोग एवं स्थानांतरण से संबंधित है? तो अभी बात कर रहे थे अपने इस बारे में, तो संशोधित जीवित जीव माने मॉडिफाइड जीव। अब आपका जो अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्रोटोकॉल जैव संसाधनों तक पहुंच एवं लाभ प्रभाजन से संबंधित है? अभी अपन ने चर्चा की थी, ना पहुंचे ना गए, तो इसका उत्तर क्या है? नगोया प्रोटोकॉल। बायोडिवर्सिटी का मुख्यालय कहाँ है? ये है आपका रोम में। फिर है आपका एच ई टारगेट का उद्भव किस प्रोटोकॉल से हुआ? इसका उत्तर है नगोया प्रोटोकॉल। फिर है आपका रियो डी जेनेरियो का पृथ्वी सम्मेलन संबंधित है जैव संसाधनों का संरक्षण।
फिर है, किस अधिनियम में जैव विविधता विरासत स्थल घोषित करने का प्रावधान है? जैव विविधता अधिनियम 2002। और फिर है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? तो वेरी इंपॉर्टेंट है 1986। अगला प्रश्न है, वाशिंगटन वाशिंगटन सम्मेलन जिसे सी I T E S भी कहा जाता है, संबंधित है, तो ये संबंधित है आपका संकटग्रस्त प्रजाति से। वाशिंगटन सम्मेलन संकटग्रस्त प्रजाति से संबंधित है। आपका जो अगला क्वेश्चन है, भारत का जैव विविधता अधिनियम संसद द्वारा कब पारित किया गया था? तो यह आपका पारित किया गया था सन 2002 में। फिर आपका कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी कब प्रभावी हुआ? तो 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे इसका उत्तर सही है। सीओपी का पूरा नाम क्या है? तो conference of parties, conference of parties. और सी I T E S का विस्तृत रूप क्या है? तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है, पूछ सकते हैं, रिक्त स्थान में पूछ सकते हैं। कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल, टी का मतलब है trade in endangered species of wild fauna and flora. IPCC भी पूछ सकते हैं वो, intergovernmental panel on climate change, CBD का पूछ सकते हैं। कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी याद करना है आपको। एस एफ एम का पूछ सकते हैं, सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट। और यूनेप का पूछ सकते हैं, United Nations Environment Programme. U N F C C तो कठिन है। ए बी एस का पूछ सकते हैं, एक्सेस बेनिफिट शेयरिंग। तो आप सभी देख लें क्योंकि परीक्षा में ये पूछ सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रिय छात्रों, अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के। बस आपको इन्हीं को याद रखना है, तो इनको देख भी सकते हैं आप। अगर आप बिना समझे इनको याद करना चाहते हैं तो वीडियो आप स्टॉप करके इनको याद कर सकते हैं।